क्या इंडिया एशिया कप से बाहर हो गया है? तो क्या इंडिया अफगानिस्तान को हरा कर एशिया कप के फाइनल में पहुँच जाएगा? तो इंडिया सूपर फोर के तीन में से दो मैच हारने के बाद भी कैसे पहुँच सकता है फाइनल में? बता देते हैं आपको इस वीडियो में, तो इस वीडियो को end तक जरूर देखिएगा भई Hello and welcome to Uncut, मैं हूँ प्रशांत कपूर इंडिया ने Asia Cup में मारी थी एक शांदार entry और वो भी पाकिस्तान के खिलाफ जब इंडिया ने पिछले साल अक्टूबर में मिली हार का बड़े अच्छे से बदला लिया था पांच विकेट से जीता था मैच और पूरा देश, बस यही सोच रहा था कि अब Asia Cup में पर पाकिस्तान ने वो हार दिल पे ले ली और जो धोया है फिर इंडिया को मतलब 182 रन का टारगेट दिया जरूर था इंडिया ने पर पाकिस्तान ने हार ना मानते हुए इंडिया के साथ ये किया और टारगेट चेज कर लिया चलो पहला मैच हार भी गए तो भी इतनी कोई टेंशन नहीं थी क्योंकि अगले दो मैच श्रिलंका और अफगानिस्तान के खिलाफ थे और फूरा देश यही सोच रहा था कि भाई ये तो बच्चे हैं अरे मुन्ने हैं अपने इन से जीत कर फिर फाइनल खेलेंगे पाकिस्तान से और फिर सूपर फोर की हार का बदला फिर से ले लेंगे तो श्रिलंका के साथ हुआ इंडिया का दूसरा सूपर फोर का मैच और श्रिलंका ने कहा और मजे से मस्ती करते हुए 174 रन का टार्गेट चेस कर लिया बस पूरा अबारत बॉखला गया बई ये तो स्क्रिप्ट में ही नहीं था ना हमें तो पाकिस्तान के खिलाफ फाइनल खिलना था ना चलो अब वो तो हो नहीं सकता क्योंकि शिलंका दो मैच जीदके पहुँच गई है सीधा फाइनल में और इंडिया verses पाकिस्तान के match में लग गया है बड़ा सा काटा ये भगवान ये क्या हो रहा है? महरमानी करके मुझे समझाइए मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है चलो समझा देते हैं क्या हो रहा है ध्यान से सुनिएगा पाकिस्तान और अफगानिस्तान का मैच जो आज है उसमें अफगानिस्तान जीतना चाहिए फिर इंडिया और अफगानिस्तान का मैच जो कल है उसमें इंडिया जीतना चाहिए बहुत बड़े मार्जिन से फिर पाकिस्तान और श्रिलंका के मैच में श्रिलंका को जीतना चाहिए इससे होगा क्या इंडिया, पाकिस्तान और अफगानिस्तान तीनों ही अपने सूपर फोर के एक-एक मैच जीते होंगे और दो दोहारे होंगे तो फाइनल में जाने का फैसला होगा नेट रन रेट से और इन तीनों में से जो भी टीम का नेट रन रेट सबसे अच्छा होगा वो फाइनल खेलेगी श्री लंका के खिलाफ तो being an optimistic Indian हमने सारे permutation and combination लगा के आपको बता दिये हैं कि इस तरह से इंडिया पहुचेगी फाइनल में आपको क्या लगता है इंडिया पहुच पाईगी फाइनल में फटा फट कमेंट में हमें बताएं और uncut को like, share और subscribe करो जल्दी very fast